नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है हमारे चैनल सुक्सेस प्लेस में इस वडियों में हम बात करने वाले एक बहुत ही धमाकाद्या और न्यूज के बारे में बहुत ही बहुत इंपॉर्टन न्यूज के बारे में कि जो इंडिन गोवर्मेंट है 59 59 59 पॉजिटिव रिस्पांस होगा या निगेटिव रिस्पांस होगा दोनों फैक्टर को जानेंगे कि कौन सा न्यूज है हमारे मार्केट के लिए निगेटिव फैक्टर होगा और कौन सा जो न्यूज है इसमें से कौन सी बाते हमारे मार्केट के फेवर में काम करेगी तो इन दोनों दोस्तों देख सकते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं TikTok, ShareIt, Leiky, WeChat, UC Browser ये सारे फेमेस एप है जिसे आप भी यूज़ करते होंगे TikTok, ShareIt, Hello, एप, Leiky एप, WeChat, UC Browser ये सारे जो एप है गवर्मेंट के द्वारा में कर दी गए है कहा गया है कि ये हमारे प्रैविसी के लिए एक खत्रा है हमारे देश के privacy के लिए हमारे defense के privacy के लिए जो people है आम आदमी है उसके privacy के लिए ये बहुत बड़ी खत्रा है क्योंकि ऐसा देखा गया है कि जो हमारे इंडिया से बाहर है उनके privacy को वहां से उनके privacy को वहां से मतलब hack किया गया है वहाँ से इस एप के माध्यम से उनके privacy को जाना गया है तो यह सारी activity को देखते हुए है The Ministry of Information Technology ने इस सारे उनसर चाइनी एज एप को बेन कर दिया है और यह जो Ministry of Information Technology है वो section 69A Information Technology 2009 इसके तहत उनको प्वावर था कि वो यह decision ले सकते थे तो उन्होंने section 69A और 2009 Act के तहत उन्होंने इस सारे एप को बेन कर दिया है जिसका list आपके सामने है तो चलिए इस list को जानते हैं कौन-कौन से इसमें एप है तो आप सभी का जो सबसे famous एप है सबसे जो प्यारा एप है TikTok दोस्तों इसे आपको प्यार नहीं करनी चाहिए क्योंकि यह एप आपके privacy ले खत्रा है यह हमारे देश की आर्थिक तरक्री के रास्ते में बहुत बड़ी बाधा है देख सकते हैं यह TikTok एप जिस पर काफी आप ज़्यादा इंगेज रहते थे आप पर हाई स्टेडी बहुत सारी चीजों पर ध्यान नहीं दे पाते थे और इससे फाइदा क्या मिलता था कुछ नहीं TikTok को बेंड कर दे गया है दूसरा शेर इट इसे भी बेंड कर दे गया है देख से हैं और UC ब्राजर देख बहुत सारे नाम है जिसे आप UC बैटरी से भर हेलो लाइक तो बहुत सारे एप है जिसे गुर्मेंटे बेंड किया है चलिए हम आगे और भी एप देते हैं फिल बात करेंगे इसके निग्रेटिव और इसके पॉजिटिव रिस्पेक्ट की देख से हैं हमारा देख से हैं You Can Make Up MI Community MI के एप को भी बंद किया गया है CM Browser, Virus Cleaner Club Factory Club Factory को काफी ज़्यादा आप देखे होंगे Club Factory पर जाएए और ऐसे बाइंग किजिए News Dog, Beauty Plus आप देखते जाएं कितने एप हैं इसके बाद UC News देखते हैं Gender, Share It, Gender यह सारे एप चाइनिज एप थे जो हमारा स्वामी है उसका भी एप देखते हैं MI Video Call यह सारी एप भी बंद किया गया है उसके बाद देखते हैं भीबा वीडियो वीगो वीडियो न्यू वीडियो स्टेटस ड्यू रिकॉर्डर देखते हैं यह भी चाइनिज एप यह पर देखते हैं यहाँ पर देखते हैं यह में उसको प्राइवेशी यह सारे एप जिसको गुर्वर्मन्ने बेंड बेन कर दिया है मतलब प्राइवेशी को ध्यान में रखते हुए अब हम इसके positive और negative perspective है सबसे positive respect यह सारे जो Chinese app बंद कियेंगे इससे हमारे यहां की जो tech company है जो technology company है जो यह company है जो develop करती है उसके पास opportunity है वो भी ऐसे अच्छे अच्छे अप जो है वो भी बनाए और market मिलाएं क्योंकि हमारे यहां इतनी बड़ी population है तो उनके पास बहुत अच्छे opportunity है कि वो भी बनाएं तो बहुत अच्छे opportunity के साथ वो आ सकती है हमारी जो company है वो आगे इन सारे एप को बना सकती है तो यह बहुत बड़ा positive response है जो stock market है हमारे उसके लिए कि जो हमारे यहां के जो manufacturing company होगी जो IT की manufacturing company होगी जो इस तरह की software बना सकती है उसके लिए बहुत बड़ी opportunity चलके आई है वो आगे बने इन सारे जो मोका मिला है इस मोके का फाइदा उठाएं वहीं दूसरा बात यह है कि यह एक तरह से इस तरह से अमेरिका और चाइना के बीच ट्रेड वार उत्पन हुआ है उसी तरह इंडिया और चाइना के बीच भी यह एक मनमुटा उत्पन हो सकता है कि हमने बैन क्या वो भी हमारे कुछ product को बैन कर सकते है तो इस तरह का Controversy जो इंडिया और चाइना के बीच भी उत्पन हो सकती है जो कि हमारे Stock Market के लिए Negative News होगा तो Positive News भी है कि हमारे यहांकि जो Manufacturing IT कंपनिया है जो कि इस तरह के Software बेरानते उसके लिए बहुत बड़ी Opportunity चलके आई है और वहीं दूसरी Respect है कि इंडिया और चाइना के बीच की जो Controversy है उसे बढ़ा सकती है तो दोनों Respect को आपको देखना है और आगे हमेशा ध्यान रखना है इस चैनल से जुरे रहना है हम आपको लगातार अपडेट देते रहेंगे कि कौन सी Controversy उत्पन्र हो रही है हमारे इंडिया और चाइना के बीच उस पे आपको नजर बनाई रखना है तो अमीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए helpful लगा होगा और इससे आप अभी के जोर हालात हैं उसे जानने में सफल हुए होंगे तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक क्लिए जाहिंद